दोस्तों, क्या आपने shopsy एप्लीकेशन के अंदर ऑर्डर किया है, यानी कि सामान आपने मंगाया हुआ है और उसे आप cancel करना चाहते हैं या आप उसे नहीं लेना चाहते हैं, तो आप उसे cancel kaise करेंगे, इस वीडियो के अंदर डिटेल्स में स्टेप बाय स्टेप बताएंगे कि आखिरकार इसमें एक नया अपडेट आया है 2023 का, तो अब इसमें order को cancel कैसे किया जाता है पूरा डिटेल्स में आपको पता चलेगा। तो सबसे पहले क्या करना है कि आपको अपना shopsy एप्लीकेशन ओपन कर लेना है। आपका जो shopsy एप्लीकेशन होगा इस तरीके से आपका ओपन हो जाएगा, जैसा कि आप यहां पर देख पा रहे होंगे। आपको यहां पर order को cancel करना है तो order के आपको अपने order पर चले जाना है। order आपका कहां पर मिलेगा तो आपको माई अकाउंट के इस ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने इस तरीके से पेज आएगा, यहां पर मिलेगा माई order, आपको my order पर क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे अब आपके यहाँ पर सारे के सारे order आ जाएंगे, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे। तो हमने ये एक order किया है और इसे हमको नहीं लेना है या हमें इसे cancel करना है, तो हमें यहाँ पर क्या करना होगा, अगर आप इसे लेना चाहते हैं और पैसे आप ऑनलाइन देना चाहते हैं तो इस पर क्लिक करके आप पैसे ऑनलाइन दे सकते हैं, बट हमें ये नहीं लेना है तो आपको यहाँ पर नीचे मिल जाएगा cancel करने का यहाँ पर ऑप्शन, आपको इस पर क्लिक करना है। और आपको एक बात को याद रखना है, अगर आपका जो order है वो शिफ्ट हो गया है तो आपको यहाँ पर cancel करने का ऑप्शन नहीं मिलेगा। फिर आप कैसे cancel करेंगे वो भी हम आपको बता देते हैं। तो यहाँ पर हम अभी cancel का ऑप्शन मिल रहा है तो हम इसे cancel पर क्लिक करते हैं। cancel पर क्लिक करते ही आपके सामने इस तरीके से पेज आ जाएगा। यहाँ पर मिलेगा do not cancel, यहाँ पर मिल जाएगा cancel order. आपको यहाँ पर cancel order पर क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे थोड़ा सा वेट करिए, आपके सामने आ जाएगा सेलेक्ट फॉर कैंसिलेशन रीजन। आपको यहाँ पर अपना एक रीजन सेलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पर अपना एक रीजन आप सेलेक्ट करेंगे, उसके बाद यहाँ पर हम इसे चूज कर लेते हैं। चूज करने के बाद यहाँ पर क्लिक करेंगे और आपको यहाँ पर करना क्या है कि अपना एक रीजन आपको सेलेक्ट कर लेना है। तो चलो हम यहाँ से एक रीजन को सेलेक्ट कर लेते हैं इस तरीके से, और उसके बाद आपके सामने कमेंट आ जाएगा। अगर आप कुछ बताना चाहते हैं कि हम इसके कारण cancel करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर बता भी सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर ये रीजन चूज कर लिया है और यहाँ पर मैंने लिख दिया है order is test, यानी कि मैंने order ये टेस्ट किया था। उसके बाद यहाँ पर सबमिट रिक्वेस्ट पर क्लिक कर देना है। जैसे आप सबमिट रिक्वेस्ट पर क्लिक करेंगे यहाँ पर आ जाएगा कैंसिलेशन कंफर्म्ड, यहाँ पर आ जाएगा चेक स्टेटस, आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा कि आपका जो order है वो आपका cancel हो गया है। तो इसी तरीके से आप एक cancel कर सकते हैं। अब बाई चांस आपका order शिफ्ट हो गया है तो आप एक cancel kaise करेंगे, इसके लिए आपको क्या करना होगा कि आपको shopsy एप्लीकेशन के कस्टमर केयर से कांटेक्ट करना होगा। तो कांटेक्ट कैसे किया जाता है तो आपको अकाउंट पर क्लिक करना है। यहां पर आपको कहीं ना कहीं ऑप्शन मिल जाएगा हेल्प सेंटर का या मिल जाएगा कॉन्टैक्ट अस का, आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने इस तरीके से मिल जाएगा एक मोबाइल नंबर। इस मोबाइल नंबर पर आपको कॉल कर देना है तो आपके पास shopsy एप्लीकेशन का कस्टमर केयर से बात हो जाएगा और उनसे आप बता सकते हैं कि हमें अपना order जो है उसे cancel करना है, तो आपका order cancel हो जाएगा। और इसका एक और होता है यहाँ पर तरीका जहां से आप अपना शिफ्ट order cancel कर सकते हैं। वो तरीका ये है कि आपके पास जब shopsy का जो कोरियर होगा वो आपका सामान देने के लिए आएगा, तब आप उसे बता सकते हैं कि इसे हमें नहीं लेना है, तो आपका वहां से भी कैंसिल हो जाता है। और अगर आपने पेमेंट ऑनलाइन किया है तो आपका पेमेंट भी जहां से आपने दिया होगा वहां पर आ जाएगा। कैश ऑन डिलीवरी किया होगा तो आपका कैश ऑन डिलीवरी पेमेंट मिल जाएगा। तो ये होता है प्रोसेस जहां से आप अपने shopsy एप्लीकेशन के अंदर order को cancel कर सकते हैं। और कभी-कभी आपने अगर कैश ऑन डिलीवरी पैसा दिया है तो आपका यहाँ पर बैंक ऐड करने के लिए बोला जाता है, तो अपना बैंक ऐड कर दीजिए। बैंक यहाँ से ऐड होता है, जैसा कि आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा होगा माई बैंक अकाउंट, आप इस पर क्लिक करके अपना बैंक ऐड कर दीजिए, तो जो पैसा होगा आपके इसी बैंक में आ जाएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, इस वीडियो के लिए इतना।